नमस्कार स्वागत है आप सभीकाथ ये इनपी न्यूज में और मैं हूँ आपके साथ मिशा सिंग दिली के नांगलोई इलाके में रोड रेस के चलते हुए जगडे के बाद एक युवक की चाकू से गोद कर हत्या करती गई मृतक का नाम साहिल मलिक है पताय जा रहा है कि मृतक के भाई विशाल का नांगलोई मेट्रो स्टेशन के पास मिनी बस चालक से बाइक तच होने पर मामुली सी बात पर जगडा हुआ था विशाल ने फोन कर पूरी बाद साहिल को बताई थी सूचना पर साहिल नांगलोई पहुचा तबी रास्ते में घात लगाये प्राधियो ने उसकी हत्या करती चाकू लगने की बाद साहिल सडक पर गिर कर तडपता रहा लेकिन उसकी मदद के लिए कोई सामने नहीं आया सब मेरा विशाल मलीक बतीजा है हां जी हां जी वो फांच बजे के लगबद जिम में गया था एक्सरसाइज करने के लिए अच्छा पाइनल कर अपनी जैसे निकल रहा था बाद नजब गड़ोड पे जी मैं हां जी ये आर्टी भी गाड़ी जो थी उसकी बाइक के पीछे तो थोड़ा सा उनका पुछ ऐसा है इसा किताब मना कि कुछ कासु नहीं हुए उनकी आपस में तोनों भी विशाल मलीक के उपर इतना है वी हो गए कि विशाल मलीक वहां से बागा तो वो उसके पीछे पीछे आये और जो कि नांगलोई मेट्रो स्टेशन से नीचे ये उक तुर चलाने कि कोशिश करी उसको आरड़ीवी को विशाल ने अपनी जान बचाई उन से फिर भी उन्होंने विशाल के उपर हमला करा तो विशाल ने अपनी जान बचाने के लिए बाइक तो नहीं छोट दी जी और वो सीधा नांगलोई थाने में आ गया जो कि जहां ये यह वहां से नंगलो इथाना मेज 200 मिटर की दूरी पर है यह नंगलो इथाने में आने के बाद में विशाल मलीक, जो हैं, एक आयो साथ हैं, मलिक साव हैं, मैं पुरा नाम उनका जानता हैं नहीं, टैटल उनका मलीक हैं, उकेश मलीक से मिलें, उन्होंने उसका जो है वो तो अपनी बाइक वहां से जाके खुद उठाके ला तो साहिल मलिक जो कि विशाल मलिक का छोटा वाई है जिसका मड़ हुआ है जी यह उदोग नगर होंडाई शोरूम के अंदर जॉब करता है जी यह साड़े च्छे बजे चुपली के वहां से होई थी यहां आया था तो वि बाइक के पास आट तस लोग खड़े वे थे उन्होंने साहिल मलिक पर जाते ही वहां हमला कर दिया और हमला जो है ऐसा करा कि उनके पास सभी अतियार दें लाटी डंडे चोड़ी चाको जी उसका मड़र करा उन्होंने अंदा सब्सक्राइब